हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और आज इस वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगा कि अगर आप लोगों ने अपने स्क्रीन पे यूट्यूब ऐप पे यूट्यूब ऐप के स्क्रीन पे अगर आप लोगों ने सीसी क्लोज कैप्शन का अगर ऑप्शन ऑन नहीं किया है तो ऑप्शन को ऑन कर लीजिएगा। वहाँ से आपको हिंदी में सबटाइटल भी देखने को मिलेगा और सबटाइटल पढ़ के भी अगर आप आवाज़ नहीं सुनना चाहते हैं तो इसमें सबटाइटल पढ़ के भी आप लोग कहीं भी ऑफिस में भी आप कहीं भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी चैनल कर लीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत सारा वीडियो बनाता हूं और उसमें आप लोगों को प्रॉफिट होता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए मैं UJJIVAN SMALL FINANCE BANK limited के बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। ये इसमें आज का, आज डेट है 4/1/2024। तो आज के डेट में ये देखिए गैप अप ओपन हुआ है और गैप अप ओपन होके ये कहाँ तक सबसे ज़्यादा 60.20 के आसपास तक गया था और यहाँ से ये क्लोज हुआ है 59.23 पे। तो ये बहुत ही बड़ा मूव है आइए ये, अ, UJJIVAN SMALL FINANCE BANK के लिए। तो देखिए दोस्तों, आखिर ये प्राइस क्यों बढ़ेगा, यहाँ से, यहाँ से क्यों बढ़ने वाला है, तो इस ये सारा चीज़ हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। तो देखिए आज अ-, अभी हम लोग इसमें टेक्निकल एनालिसिस कर सकते हैं, कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको इसमें का एक बहुत ही अच्छा न्यूज़, इसमें अच्छा बहुत ही ज़्यादा इसमें सटीक न्यूज़ बताऊंगा आपको, और उसी हिसाब से फिर हम लोग डिसीजन लेंगे कि यहाँ से प्राइस इसका ऊपर बढ़ेगा या फिर नीचे गिरेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से अगर मार्केट में कभी भी गैप अप ओपनिंग होता है तो वहाँ से मार्केट के नीचे आने के चांसेस थोड़े ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है कि ये कोई, अ, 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 कोई, अ, ऐसे, अ, फॉल्स मूव नहीं है, ये यहाँ पे या इसको स्कैल्पिंग या फिर कोई भी इसको, अ, मैनिपुलेशन नहीं चल रहा है। यहाँ पे है कि इसका सटीक एक कारण है जिसके कारण ये प्राइस इसका बढ़ा हुआ है। तो आइए हम लोग जानते हैं कि आखिर वो कारण क्या है। उससे पहले मैं यहाँ पे आपको टेक्निकल एनालिसिस में बता दूं कि ये जो ये ईएमए क्रॉस है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा इंडिकेटर है। यहाँ पे देखिए ईएमए क्रॉस में रेड बटन, रेड जो, अ, रेड लाइन है ऊपर की तरफ में यहाँ पे क्रॉस हो चुका है। तो यहाँ से एक बाइंग का बहुत ही अच्छा यहाँ से मौका मिलने वाला है दोस्तों। और ये मौका यहाँ से ये वाला जो पॉइंट है ये हमारा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के रूप में यहाँ पे काम कर रहा है। मैंने पहले भी एक वीडियो में बोला था, जिसका मैं आई बटन में यहाँ पे दे दूंगा, आप लोग जाके देख लीजिएगा कि आखिर उसमें मैंने क्या बताया था। मैंने यहाँ से बोला था कि ये थोड़ा सा, अ, इसमें डाउनफॉल आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम और ये, ये कुछ कॉम्बिनेशंस जो हैं वो यहाँ पे प्राइस अप जाने को नहीं बता रहे हैं। तो यहाँ से ये वाला जो बड़ा कैंडल बना था वो मेरे, अ, एनालिसिस करने के बाद ही ये बना था। तो मेरा एनालिसिस वहाँ पे भी सही निकल के आया और यहाँ पे भी सही निकल के आएगा दोस्तों, मुझे पूरा विश्वास है। तो चलिए मैं यहाँ पे बता दूँ आपको कि ये वाला जो कैंडल है, ये कैंडल देखिए नीचे भी उतना ही है और ऊपर भी उतना ही है, इसका कैप ऊपर भी उतना ही है और ट्रेल भी नीचे उतना ही है। तो इसमें क्या होता है कि ये वाला जो हमारा कैंडल है इसके अगला कैंडल जो बनेगा वो हम लोग को बताएगा कि मार्केट इसका कहाँ जाने वाला है। देखिए सबसे पहले मैं बता दूँ कि 60 के आसपास में, क्योंकि ये लिस्ट हुआ था 60 पे ही, देखिए यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये 60 के आसपास ही लिस्टिंग इसका था और वहीं से मार्केट इसका नीचे आया, फिर थोड़ा सा इसमें और भी डाउनफॉल आया, फिर उसके बाद पॉजिटिव आया और फिर अभी 60 के आसपास में आके और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है ये ये कंपनी। तो ये 60 के आसपास का जो कैंडल है इसी को हम लोगों को वॉच करना है। और ये वाला जो कैंडल है, जो लास्ट वाला ये कैंडल है, यहाँ पे अगर मैं वॉल्यूम का चार्ट निकालूं, देखिए वॉल्यूम अगर मैं यहाँ से देखता हूँ, देखिए अगर मैं यहाँ पे वॉल्यूम देखता हूँ तो देखिए यहाँ पे वॉल्यूम मतलब नेगेटिविटी, नेगेटिव बढ़ा है, वॉल्यूम मतलब बढ़ा है लेकिन ये नीचे की तरफ में आया है, ठीक है। तो यहाँ से एक अगर नेगेटिव कैंडल बनता है तो थोड़ा नीचे आने के चांसेस होते हैं, लेकिन मैं आपको असली इसका फंडामेंटल बताता हूँ कि आखिर ये बढ़ा क्यों है। तो चलिए हम लोग न्यूज़ के ऊपर चलते हैं। देखिए आज इसमें एक न्यूज़ आया, UJJIVAN small finance bank jumps four percent on 27% increase in loan book. देखिए लोन बुक क्या होता है कि लोन बुक हो गया कि आपने जितना भी लोन दिया है वो लोन बुक में आता है, ठीक है, वो रजिस्टर होता है। तो वही 27% इंक्रीज हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस, मतलब प्रीवियस ईयर में मान लीजिए कि 100 था तो इस बार 127 इसका लोन बुक हो गया है, मान सकते हैं वो करोड़ में, ठीक है। तो यहाँ पे records 29% growth in deposits. देखिए और भी है कि डिपॉजिट में, डिपॉजिट में 29% का ग्रोथ हुआ है। डिपॉजिट मतलब कि सेविंग्स अकाउंट्स, कासा डिपॉजिट हो गया और, और भी बहुत सारे जो भी डिपॉजिट होते हैं, फिक्स डिपॉजिट हो गया, कासा डिपॉजिट हो गया, savings account, current account deposit हो गया। तो उसमें ये तो एक बैंक है तो उसमें डिपॉजिट्स बहुत ज़्यादा बढ़ा है। देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं the Ujjivan small finance bank stock has given a return of 41.97% over the last, last six month. देखिए लास्ट सिक्स मंथ में ये 50% के आसपास में, मतलब 42% के आसपास में बढ़ गया है। क्यों बढ़ा है, आइए इसका हम लोग टोटली फंडामेंटल और न्यूज़ बेस हम लोग चेक करें इसका। तो देखिए Ujjivan small finance bank jump more than four percent in early trade January four post register solid 27 percent increase in loan book हुआ है। सबसे पहली बात ये लोन बुक में इंक्रीजमेंट हुआ है 27 परसेंट का, year on year year on year basis पे हुआ है। और वो कितना है, twenty seven seven ninety one crore रुपया इसके लोन बुक में ऐड हो गया है दोस्तों। तो ये देखिए at uh, 9 uh, 9:24 am the Ujjivan Small Finance Bank stock was trading at 59.95। देखिए बढ़ के ही खुला था इसलिए मैं बोल रहा था। यहाँ पे देखिए has shown robust performance in the quarter ending December F Y twenty four. आज इसका रिजल्ट आया था, उसी में ये सारा चीज़ हम लोग को पता चल के आया, पता चला है।
यहाँ पे आप देखिए the gross loan book also exhibit a commendable 27 percent year on year basis, वही सेम चीज़ है। और आगे मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे देख लीजिए, the CASA savings account deposit, current account savings account witness twenty seven percent year on year surge. देखिए कासा डिपॉजिट में 27 24 परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ोतरी हुआ है। तो ये एक बैंकिंग सेक्टर के लिए बहुत ही अच्छा न्यूज़ होता है दोस्तों, अगर उसमें डिपॉजिट बढ़ता है, चाहे वो कासा डिपॉजिट हो, फिक्स डिपॉजिट हो, रिकरिंग डिपॉजिट हो, सब सब चीज़ इसमें अगर बढ़ता है तो उसके लिए पॉजिटिव होता है। देखिए 27 24 परसेंट बढ़ के कासा डिपॉजिट्स ये हो गया है 7,549 करोड़ रुपया with an 8 percent increase in quarter on quarter basis. देखिए क्वार्टर में, एक क्वार्टर में ये आठ परसेंट का ये तेजी दिखाता है। तो आठ परसेंट अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस में बोलेंगे तो एट इंटू फोर कितना हो गया, thirty two, thirty two percent का यहाँ पे इंक्रीमेंट हो सकता है। मान के चलिए कि ट्वेंटी फाइव परसेंट भी अगर ये बढ़ता है तो साल के लास्ट तक ये आपको बहुत ही ज़्यादा रिटर्न दे देगा। देखिए the CASA slightly dropped to 25.3 percent in quarter three F Y twenty four from 26.2 percent in quarter three but improved from 24 24.1 percent in quarter two F Y twenty four. देखिए यही है disbursement during the quarter rose 17 percent. देखिए लोन का डिसबर्समेंट भी इन्होंने किया है, 17 परसेंट से बढ़ा है वो लोन, और कितना हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 5,675 करोड़ इन दिसंबर एफ वाई ट्वेंटी फोर। देखिए but experience one percent decline compare to the previous quarter. ठीक है, प्रीवियस क्वार्टर से ये वन परसेंट डिक्लाइन किया है, तो इसीलिए मैं अगर 32 परसेंट ईयरली बेसिस पे हो रहा था तो इसीलिए मैंने 25 परसेंट बताया था कि 7 परसेंट का एडजस्टमेंट चलता है, वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे घट बढ़ सकता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए UJJIVAN SMALL FINANCE BANK stock call, यहाँ पे जियोजीत बुलिश हैं इस पे, UJJIVAN SMALL FINANCE BANK पे रिकमेंड बाई रेटिंग उन्होंने दिया है और ये बोल रहे हैं कि टारगेट प्राइस 62 का इन्होंने दिया है। चलिए उसको हम लोग छोड़ते हैं। UJJIVAN SMALL FINANCE BANK stock performance, stock का परफॉर्मेंस यहाँ पे 42 परसेंट जो कि मैं बता चुका हूँ, 42 परसेंट ये लास्ट सिक्स मंथ में बढ़ा है, जबकि निफ्टी बढ़ा है यहाँ पे 5.31 परसेंट। तो ये बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे अच्छा हम लोग को देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो यही था आज का न्यूज़ था, न्यूज़ वही था कि यहाँ पे ट्वेंटी सेवन परसेंट का लोन बुक इंक्रीमेंट हुआ है और यहाँ पे कासा डिपॉजिट भी इंक्रीमेंट हुआ है यहाँ पे। तो ये बहुत ही बड़ा न्यूज़ है, इसी के चलते यहाँ पे इसका मार्केट पॉजिटिव जा सकता है। तो यहाँ पे ये वाला देखिए 61 तक जाएगा, 61 62 तक जाएगा और वही यहाँ पे बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो वो रेजिस्टेंस अगर क्रॉस कर देता है ये, तो फिर मैंने बोला था कि 75 का इसमें टारगेट बहुत ही अच्छे से अचीव हो जाएगा। और ये एक स्टीडली बढ़ने वाली ये कंपनी है और ये सिर्फ बस रेजिस्टेंस तोड़ने का वेट कर रही है। रेजिस्टेंस जैसे ही टूटेगा दोस्तों उसमें और बहुत ही बड़ा मूवमेंट आएगा और सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक जाएगा। तो इस पर मैं भी बुलिश हूँ और इसका प्राइस यहाँ से आगे देखने, आगे बढ़ने को देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो अगर कुछ इसमें डाउट है या फिर कुछ भी आपको पूछना होता है, कुछ भी शेयर, किसी भी अगर शेयर पे जानना है, कुछ मेरा व्यू जानना है, तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तों। आप कमेंट करते रहिए, यहाँ पे शेयर लाइक सब्सक्राइब करते रहिए और मुझसे पूछते रहिए सवाल और क्वेश्चंस पूछते रहिए, उसका मैं जवाब ज़रूर देता हूँ दोस्तों। Thank you so much.